Hello friends, कैसे आप सभी लोग? सभी लोग स्वस्थ होंगे ऐसे हमारी उम्मीद है। तो मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, बिना उसके physics का कोई मतलब नहीं है। आप कहोगे सर ऐसा कौन सा टॉपिक है आज? तो आज जो टॉपिक है, सीधे चलते हैं हम लोग अपने टॉपिक पर। जो आज का टॉपिक है हम लोगों का वो है units and measurement. Units and measurement. Physics में बिना यूनिट के काम बेकार, बिना मेजरमेंट के काम बेकार। तो इन दोनों चीज के बिना physics का कोई मतलब नहीं है। ठीक है, तो भैया हम सीधे सीधे अपने चलते हैं आज के टॉपिक पर कि यहाँ पर units and measurements को हम स्टार्ट करते हैं आज। तो सबसे पहले आप जानते हो कि हमको एक क्वांटिटी चाहिए, उस क्वांटिटी का मेजरमेंट करेंगे और उस क्वांटिटी की कोई एक यूनिट होगी। तो सबसे पहले हम लोग उस क्वांटिटी पे चलते हैं, क्वांटिटी वर्ड पे आते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्वांटिटी वर्ड पे आते हैं। क्वांटिटी आपकी physical quantity. तो सबसे पहले जो हमारा टॉपिक स्टार्ट होता है physical quantities. Physical quantities, अब ध्यान समझिएगा, ऐसी क्वांटिटीज जिनको डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, जिनको डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से मेजर किया जा सके, ऐसी क्वांटिटीज जिनको डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से मेजर किया जा सके, वो क्या कहलाती हैं? वो physical quantities कहलाती हैं। ठीक है, अब physical quantity दो टाइप की होती हैं। तो भैया पहला जो है वो कहलाता है fundamental quantities. Fundamental quantities, इसी का भैया दूसरा नाम भी है जिसको हम लोग कहते हैं base क्वांटिटीज। क्या बोल देते हैं? Base quantities. ठीक है, दूसरी टाइप की जो क्वांटिटी है वो है आपकी derived quantities. Derived quantities.
इन दो, इस physical quantities को दो पार्ट में तोड़ दिया, fundamental quantities और derived quantities में। अब हमको एक एक करके डिस्कशन करना है कि आखिर ये होती क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग कि physical quantities को दो पार्ट में तोड़ने पर तो जो हमारा पहला पार्ट आया है fundamental quantities, तो ये होती क्या है। देखो भैया, हेडिंग डाल लेते हैं fundamental quantities. हेडिंग हो गई भैया हमारी fundamental quantities. अब देखो इसको ध्यान समझिएगा, ऐसी क्वांटिटीज जिनको <coughs> किसी की हेल्प से फाइंड ना किया जा सके, ऐसी क्वांटिटीज जिनको किसी की हेल्प से फाइंड ना किया जा सके, ये इंडिविजुअल होती हैं, इंडिविजुअल होती हैं, किसी हेल्प से फाइंड नहीं कर सकते, तो वो कहलाती हैं fundamental quantities. ये कितने टाइप की होती हैं भैया? ये होती हैं आपकी सात, यानी कि सेवन टाइप की fundamental quantities होती हैं। कौन कौन होती हैं लिख लेते हैं, सभी को भैया पता होगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। पहले हो गई मास, फिर हो गई लेंथ, फिर हो गया आपका टाइम, फिर हो गया आपका टेम्परेचर, फिर हो गया आपका इलेक्ट्रिक करंट, फिर हो गया आपका ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, और एक लास्ट हो गया आपका amount of substance, amount of substance. ठीक है, अब जरा इनके सिंबल और यूनिट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम हेडिंग डाल देते हैं एक यूनिट और यहाँ पे डाल देते हैं सिंबल की। ठीक है, तो मास है, इसका जो सिंबल होगा वो m होगा, जो यूनिट होगी इसकी हम केजी में डिनोट करते हैं। ठीक है, जो लेंथ होगा उसका L सिंबल होगा, इसको हम लोग मीटर में मेजर करते हैं। जो लेंथ टाइम है हमारा वो आपका सिंबल होगा आपका T, या इसको बोलते हैं, इसको जो टाइम हो गया आपका सेकंड। ठीक है, जो टेम्परेचर है उसको K से, और K मतलब होता है केल्विन, जो इलेक्ट्रिक करंट है उसका जो सिंबल होगा ए, ये मतलब हो गया आपका एम्पियर, ठीक है। जो आपकी ल्यूमिनस इंटेंसिटी है उसको सी डी मतलब कैंडिला, ठीक है, कैंडिला। जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है ये हो गया मोल, ये हो गया, इसको भी मोल ही लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि सात टाइप की physical quantities, fundamental quantities. अब अगर आपसे कोई कहे भैया मास फाइंड करो, तो मास किस फॉर्मूले से फाइंड करोगे? कोई फॉर्मूला तो होता नहीं इसका फाइंड करने के लिए, तो ये डायरेक्ट फाइंड किया जाता है, ये इंडिविजुअल क्वांटिटी है। तो यहाँ पर देख रहे हो ये फंडामेंटल सात क्वांटिटी हो गई, सात के ये यूनिट हो गए और ये आपके सिंबल हो गए, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे derived quantities पे। नेक्स्ट हमारा जो है वो हमारी derived quantities हो गई। ये कुछ नहीं, सब भैया आपको पता है, क्योंकि मैंने कहा था ना ये physics का स्टार्टिंग है, तो यहाँ पर ये लगभग सभी को पता रहता है कि एक साथ physical quantities हैं क्या क्या नहीं है, क्योंकि बिना इसके physics की स्टार्टिंग नहीं होती है, ठीक है। तो अब हम लोग अगले उस पर चलते हैं। तो जो दूसरी टाइप की यूनिट है वो है derived quantities. Derived quantities, अब ये क्या होती हैं? <clears throat> जैसे नाम से ही पता है डिराइव्ड मतलब डेरिवेशन करना, मतलब ऐसी क्वांटिटी जिनको हम दूसरी क्वांटिटीज की हेल्प से डिराइव्ड करते हैं वो कहलाती हैं derived quantities. जैसे अगर मैं कहूं हमको एरिया चाहिए, क्या होता है? अगर हमको रेक्टेंगल का एरिया चाहिए तो लेंथ इनटू विड्थ होता है। अगर हमको वॉल्यूम चाहिए तो क्या लिखते हैं? L into B into H, ठीक है। तो देख रहे हो कि जो एरिया हो गया, वॉल्यूम हो गया, इनको हम इन फॉर्मूलेज की हेल्प से कैलकुलेट कर रहे हैं, मतलब इन fundamental quantities की हेल्प से कैलकुलेट कर रहे हैं। तो ये जो क्वांटिटी होती हैं क्या कहलाती हैं? Derived quantities कहलाती हैं। ध्यान रखिएगा, derived quantities हमेशा अगर इनको फाइंड करोगे तो किसी ना किसी फॉर्मूले से ही निकाली जाएंगी, हमेशा किसी ना किसी फॉर्मूले से ही निकाली जाएंगी, वो कहलाती है derived quantities, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। भाई क्वांटिटीज तो हमने पढ़ ली, अब हमको पढ़ना है कि इन क्वांटिटीज को हम किस यूनिट में मेजर करेंगे, यूनिट का मतलब क्या है। तो अगली जो हेडिंग हम लोग डालेंगे वो है आपकी system of unit, system of units मतलब एक यूनिट का ऐसा सेट जिसमें हम physical quantities को मेजर करते हैं, जिसमें physical quantities को मेजर करते हैं वो क्या कहलाता है, एक सिस्टम ऑफ यूनिट कहलाता है। आपको पता है ये थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड होती हैं, एक आपका mks, cgs, cgs और एक आपका होता है fps। अब ये होता क्या क्या है जरा इसको डिसाइड कर लेते हैं। आपको जो न्यूमेरिकल गिवन होगा, न्यूमेरिकल तीन सिस्टम में से देखिए ये सिस्टम ज़्यादा यूज नहीं करते हैं, ये दो ज़्यादातर सिस्टम यूज किए जाते हैं mks और cgs। जो न्यूमेरिकल होगा उसको हम किसी एक सिस्टम ऑफ यूनिट में रखने के बाद ही सॉल्व करते हैं। और संयोग की बात होती है, न्यूमेरिकल जब आपके सामने आता है तो कभी भी एक सिस्टम ऑफ यूनिट में नहीं आते, वो दो का मिक्सचर होता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसमें क्या होता है। इसमें मास, लेंथ और टाइम, ज़्यादातर हम ये तीन क्वांटिटीज़ को ही मेजर करते हैं, लेके चलते हैं। तो अगर mks सिस्टम आप यूज कर रहे हो तो मास आपका केजी में होना चाहिए, लेंथ मीटर में होनी चाहिए, टाइम आपका सेकंड में होनी चाहिए। ये ध्यान रखना पड़ता है जब हम न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। ये पोर्शन ज़्यादातर न्यूमेरिकल में ही हेल्प करेगा आपको। तो mks सिस्टम जब यूज करोगे तो मास केजी में होना चाहिए, लेंथ मीटर में होना चाहिए, टाइम सेकंड में होना चाहिए। और तो अगर हम cgs की बात करते हैं तो मास आपका ग्राम में होना चाहिए, लेंथ सेंटीमीटर में होनी चाहिए और टाइम आपका सेकंड में होना चाहिए। और अगर हम fps सिस्टम की बात करते हैं तो मास आपका पाउंड में होना चाहिए, लेंथ आपकी फुट में होना चाहिए और टाइम आपका सेकंड में होना चाहिए। ठीक है, टाइम देख रहे हो वही रहता है, बस लेंथ और मास को मेजर करने के जो यूनिट है वो चेंज हो जा रही हैं, तो इसलिए आपको यहाँ पर ये चीज़ थोड़ी सी ध्यान रखनी पड़ती है। ठीक है, ये जो पोर्शन बनाया है ये न्यूमेरिकल में बहुत हेल्प करता है, इसके बिना आप न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं कर सकते।
70% स्टूडेंट गलती न्यूमेरिकल को सॉल्व करने में नहीं करते हैं, न्यूमेरिकल को एक सिस्टम ऑफ यूनिट में नहीं बना पाते हैं, ये गलती होती है। तो आपको सबसे पहले क्या देखना है कि जो मेरा न्यूमेरिकल है वो क्या वो इन दोनों में से, क्योंकि इसका तो बहुत कम यूज करते हैं, इन दोनों में से किस सिस्टम ऑफ यूनिट को फॉलो कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो हम दोनों में से किसी एक सिस्टम ऑफ यूनिट में उसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं, फिर आगे कैलकुलेशन करते हैं। ठीक है, अब उसके बाद ये तो हो गया सिस्टम ऑफ यूनिट के बारे में। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। भाई क्वांटिटी की बात हो गई, यूनिट की बात हो गई, अब हम आते हैं मेजरमेंट पे, क्योंकि यूनिट का नाम उस पे चैप्टर का नाम क्या था, units_and_measurements पे था। तो क्वांटिटीज पढ़ लिया, यूनिट को कैसे मेजर करेंगे ये पढ़ लिया। अब हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, मेजरमेंट के बारे में। देखिएगा मेजरमेंट कैसे करते हैं ये हम आपको बताने वाले हैं। देखो भैया, मेजरमेंट करने के कितने तरीके होते हैं। आप कहोगे सर स्केल से मेजर कर लेंगे और हम फार्मूले से मेजर कर लेंगे, या ज़्यादातर बच्चे कहते हैं सर हम फार्मूले से मेजर कर लेंगे। थोड़ा सा हम लोग और पीछे चलते हैं, तो यहाँ पे लिख देते हैं, हेडिंग डाल लेते हैं सबसे पहले, measurement of length, measurement of length. अगर हम कहें कि भैया जरा बताओ कि लखनऊ से कानपुर की डिस्टेंस कितनी है, बिल्कुल से आप मेजर करके बता सकते हो, बाइक से, फोर व्हीलर से, ट्रेन से, सब जैसे भी बता सकते हो, मतलब मेजर करके बता सकते हो डायरेक्ट। लेकिन मैं कहूँ कि यह अर्थ से मून तक की डिस्टेंस क्या है, तो क्या आप बाइक लेके जा सकते हो या आप इंची टेप लेके नाप सकते हो? नहीं, वहाँ पर आपको फॉर्मूला जरूरत पड़ती है। जब हम डायरेक्ट मेजर करते हैं अर्थ पे, ये अर्थ पे पॉसिबल होता है। जैसे मैंने कहा लखनऊ से कानपुर, तो ये जो डिस्टेंस है आप डायरेक्ट मेजर कर सकते हो, ये इंस-, ये हम डायरेक्ट मेजर कर सकते हैं। जब मैंने कहा कि इस मार्कर की लेंथ कितनी है, आप मीटर स्केल से उसको मेजर कर सकते हो, ये हो गया direct method. जब डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होती है, जहाँ पे direct method यूज नहीं हो पाता है, वहाँ पे indirect method यूज करते हैं। तो लेंथ को मेजर करने के दो पार्ट हो गए, कौन कौन से? एक आपका हो गया direct method, एक आपका हो गया direct method और एक आपका हो गया indirect method. Indirect method.
ठीक है, तो direct method तो मैंने बता दिया अभी कि जैसे हमको इस मार्कर का लेंथ फाइंड करना है, तुरंत मीटर स्केल उठाएंगे और इसका हम नाप लेंगे। मैंने कहा जो इस मार्कर का टिप है ये कितनी मोटी है, तो तुरंत हम वर्नियर स्केल उठाएंगे और उसको हम वर्नियर स्केल से बता देंगे इसकी थिकनेस इतनी है। जब हम डायरेक्ट किसी इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से लेंथ को फाइंड कर देते हैं वो क्या कहलाता है, direct method कहलाता है। ठीक है, लेकिन indirect method क्या होता है? indirect method वहां पे यूज करते हैं जहां पे मेरा direct method फेल हो जाता है, तो वहां पे indirect method यूज किया जाता है। और indirect method में एक जो मेथड है बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है जिसको हम लोग parallax method बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? parallax method बोलते हैं। अब चलते हैं अपने indirect method के पैरेलैक्स वाले पोर्शन पर। चलते हैं अपने पैरेलैक्स वाले मेथड पर कि parallax method होता क्या है। तो हेडिंग डाल लेते हैं parallax method. Parallax method. अब इसको थोड़ा ध्यान समझिएगा, ये सिर्फ समझने पे है। जैसे मैंने ये पॉइंट रख दिया, अब ध्यान से देखिएगा, आपको इस पॉइंट को देखना है, नज़र इस पॉइंट पे होनी चाहिए और ध्यान आपका कहाँ होना चाहिए, पीछे ब्लैक, ये जो व्हाइट बोर्ड लगा है वहां पर होना चाहिए। नज़र इस पॉइंट पर, ध्यान इस बैकग्राउंड पर। तो जैसे ही आप इस आंख से देखोगे ये पॉइंट जरा इधर दिखाई देगा, जब इस आंख से देखोगे तो ये पॉइंट इधर दिखाई देगा। मतलब इसमें एक एपरेंट शिफ्टिंग होती है, एपरेंट शिफ्ट हो, शिफ्टिंग होती है, एक आभासी शिफ्ट होती है इस पॉइंट पर, हमको ये फील होता है। मतलब अगर हम ये इसको, ये मेरी लेफ्ट आई है, ये मेरी राइट आई है, ठीक है, जब हम यहां से देखेंगे तब हमको ये पॉइंट कहीं यहां पे दिखाई देगा, और जब यहां से देखते हैं तो ये पॉइंट हमको कहीं यहां पे दिखाई देता है। क्या रियल में ये पॉइंट शिफ्ट हो रहा है? नहीं, आभास हो रहा है कि ये शिफ्ट हो रहा है। ये शिफ्टिंग कितना होता है? जितनी मेरी आंखों के बीच की डिस्टेंस होती है। ये शिफ्टिंग उतनी होती है जितनी मेरे देखने, मैंने एक बार मैं यहाँ खड़े होकर देख रहा हूँ, फिर मैंने एक बार यहाँ पे खड़े होकर देखा, तो जितनी बीच की डिस्टेंस है दो डिफरेंट पोजीशन से देखने पर, तो जितनी मैंने यहाँ पे बीच की डिस्टेंस कवर की उतनी ही यहाँ पे शिफ्टिंग होती है, जितनी ये उतनी ये। तो अगर हम इसको इस तरीके से मिला दें इस तरीके से अगर मिला देते हैं तो ये एंगल बनता है थीटा, ये भी होगा उतना, ये भी थीटा आपका उतना ही होता है। यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है ये अगर हम d मान लेते हैं तो ये भी आपका d हो जाएगा, ठीक है। और मान लेते हैं ये s डिस्टेंस है, जो भी मानना चाहो मान सकते हो। तो इस एंगल को भैया बोलते हैं, ये जो एंगल बनता है इसको बोलते हैं पैरेलैक्स एंगल। इसको क्या बोलते हैं? Parallax angle. दो डिफरेंट पोजीशन से देखने पर इसकी, इस पॉइंट की पोजीशन में एक एपेरेंट शिफ्टिंग हमको फील होती है। उस एपेरेंट शिफ्टिंग क्या को क्या बोलते हैं? पैरेलैक्स बोलते हैं। उसकी जो पोजीशन में शिफ्टिंग हुई है उसको पैरेलैक्स एरर बोलते हैं, ठीक है। और जो एंगल बनता है उसी को पैरेलैक्स एंगल बोलते हैं। और जिस मेथड से ये सब हम फाइंड करते हैं उसको parallax_method बोला जाता है। क्या बोला जाता है? parallax_method बोला जाता है। तो अब ये कैसे फाइंड करेंगे? तो एक आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, angle is equal to arc upon radius. Angle is equal to arc upon radius, वही यहाँ पे पढ़ा यूज किया था। Theta is equal to arc कितना हो गया? स्मॉल डी, और रेडियस कितनी हो गई? एस। यही फॉर्मूला parallax_method में यूज किया जाता है वैल्यू को फाइंड करने में, ठीक है। तो parallax_method होता क्या है भैया, ये आपके सामने है। फिर से एक बार हल्की नजर देख लेते हैं कि दो, दो डिफरेंट पोजीशंस देखने पर इस ऑब्जेक्ट की पोजीशन में एपेरेंट शिफ्टिंग होती, आभासी शिफ्टिंग होती है, हमको फील होती है, रियल में नहीं होती। तो उसी को बोलते हैं पैरेलैक्स एरर बोल सकते हैं। उसकी पोजीशन में जो शिफ्टिंग हुई है पैरेलैक्स एरर बोलते हैं। और इस जो यहाँ पे एंगल बनता है उसको पैरेलैक्स एंगल बोलते हैं। और जिस मेथड से ये सब फाइंड करते हैं उसको बोलते हैं parallax_method, ठीक है। अब जरा उसको हम एग्जाम्पल से समझा, समझा सकते हैं कि अगर हम फाइंड करना चाहें कि अर्थ से मून कितनी डिस्टेंस पर है, parallax_method यूज कर सकते हैं। बिल्कुल, देखो भैया जरा, अगर हम इसको रब कर दें जरा, अर्थ से मून की डिस्टेंस फाइंड करना चाहें तो कैसे फाइंड करेंगे? ये मैंने बना दिया अर्थ, ये क्या हो गया भैया मेरी अर्थ, ये है मून, ये क्या है आपका मून, चंद्रमा, चंदा मामा जिसको बोलते हैं। अब हमको इसकी डिस्टेंस, मतलब एक बार मैं इसको यहां से देख रहा हूं और एक बार मैं इसको यहां से देख रहा हूं, दूर दूर जाके देख रहा हूं क्योंकि दूर डिस्टेंस ज्यादा है। तो यहां पर इसको मिला देते हैं और इधर से इसको मिला देते हैं, ठीक है। हमको ये एस, ये इसको एस, हमको ये एस डिस्टेंस फाइंड करनी है कि ये एस डिस्टेंस हमसे कितनी दूर है। तो इसको हम ये मान लेते हैं ये डी एंगल, डी डिस्टेंस है दोनों के बीच में, मतलब दो जगह मैंने सेलेक्ट की कि हम एक बार यहाँ से देखेंगे, एक बार यहाँ से देखेंगे। तो ये जो डिस्टेंस है वो डी है। आप कैसे फाइंड करते हैं? सबसे पहले हम अपनी पोजीशन को ऊपर, ये स्पेस है यहाँ पर ऊपर स्पेस है, वहाँ पर दो स्टार लेते हैं अपने बस पोजीशन को फिक्स बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने इसकी सीध में यहाँ पर एक स्टार नोट कर लिया और इसकी पोजीशन में यहाँ पर एक स्टार नोट कर लिया। अब यहाँ से अब हम एक लाइन बना दें, यहाँ से मैंने एक लाइन खींच दी, यहाँ से भी एक मैंने लाइन खींच दी इस तरीके से। अब ये हमसे कितना एंगल बना रहा है ये हमको पता होता है, ये हम इंस्ट्रूमेंट से फाइंड कर लेते हैं, ये हम इंस्ट्रूमेंट से फाइंड कर लेते हैं, ये हम सबसे पहले फाइंड कर लेते हैं। अब उसके बाद देखो जरा, अगर मैं यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन खींच दूं, ये लाइन इन दोनों के पैरेलल हो गई, तो ये फाइव वन है तो ये कितना होगा, फाइव वन होगा, और ये फाइव टू है तो ये भी आपका कितना हो जाएगा, फाइव टू हो जाएगा। ठीक, अब हम सीधे सीधे हमको ऐसे ही तो फाइंड करना है, ये वाला फॉर्मूला लगा दें, angle is equal to arc by radius. तो एंगल कितना हो गया पूरा, Phi one plus phi two, phi one plus phi two, angle is equal to arc कितना है डी, रेडियस कितनी है एस। तो हमको ऐसे तो फाइंड करना था, S is equal, equal to D upon D upon phi one plus phi two. ठीक है, तो यहाँ पर भैया इस फॉर्मूले की हेल्प से हम इस मून की डिस्टेंस फाइंड कर सकते हैं अर्थ से कितनी है। यहाँ पे हेडिंग भी डाल सकते हैं, distance of moon from earth, from earth. कोई भी डिस्टेंस नहीं, कोई भी चीज हो ज़्यादा दूर जहाँ पे हम direct method यूज नहीं कर सकते, वहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ parallax method यूज करते हैं। और अब देखिए फिगर देखने में आपको भले गड़ बहुत ज़्यादा भयंकर लगे, लेकिन भयंकर नहीं होता है। आपको देखोगे इसका जो कंक्लूजन आया है वो सिर्फ कौन सा, सिर्फ यहाँ पर एक ही फॉर्मूला लगा है, कौन सा, angle is equal to arc upon radius.
सिंपल छोटा सा फॉर्मूला लगा है। अब देख रहे हो कि फिगर में तो बड़ा भौकाली फिगर है, कुछ नहीं, भौकाली फिगर होने से कोई मतलब नहीं है, उसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या लगा है अगर वो हमको पकड़ ले गए फिर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो भैया यहाँ पे देखा हम लोगों ने units and measurements में physical quantities को भी देख लिया, units को भी पढ़ लिया और मेजरमेंट में डायरेक्ट और indirect method को भी हम लोगों ने पढ़ लिया। तो ये टॉपिक यहीं पे क्लोज हो जाता है। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा भैया वो डायमेंशनल फॉर्मूले से रिलेटेड होगा। तो वहाँ पर आपको बहुत गजब तरीके से आपको बताएंगे कि डायमेंशनल फॉर्मूला कैसे फाइंड करेंगे किसी भी क्वांटिटी का, किसी भी फॉर्मूले से, उसके यूजेस क्या-क्या हैं, बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन आपको मिलने वाला है। तो भैया जितने लोग अभी तक इस वीडियो, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दिए, जिससे आपको एक भी लेक्चर छूटने ना पाए। क्योंकि ये भैया physics है, अगर एक बार रेगुलरिटी छूट गई तो गड़बड़ हो जाता है, तो आपको डबल मेहनत करनी पड़ती है। क्योंकि आजकल कंपटीशन का दौर है, slow and steady wins the race. हम लोग भागेंगे नहीं, धीरे धीरे पढ़ते हुए आगे चले जाएंगे और रेस को जीत लेंगे। तो इसी के साथ ही भैया आज की इस वीडियो को हम लोग, आज की इस क्लास को यहीं पे वाइंड अप करते हैं। अगली क्लास के लिए फिर हम हाजिर होंगे नए कॉन्सेप्ट, नए फॉर्मूले के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, अच्छे से तैयारी करिए। Take care and bye bye.